नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास और चुनिंदा खबरें। आर्यन खान ड्रग्स केस में एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ लगातार बम फोड़ने वाले एनसीपी नेता के खिलाफ अब मुंबई की सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की ओर से 1000 करोड़ की मानहानि का मामला दायर किया गया है। वहीं विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने मार्च महीने का अधिवेशन Nagpur में कराने की मांग की है। उन्होंने कहा कि यह विदर्भ के लोगों के साथ अन्याय है। उधर मुंबई के पूर्व पुलिस प्रमुख परमबीर सिंह ने नवी मुंबई स्थित सीआईडी के कार्यालय में पूछताछ जारी है। रंगदारी के एक मामले में कल सोमवार को उन्होंने करीब छह घंटे तक अपना बयान दर्ज कराया। इसी बीच कल से राज्य के प्राथमिक स्कूलों में ऑफलाइन क्लास शुरू होने जा रहे हैं। स्कूली शिक्षा विभाग ने इसकी अनुमति दे दी है, मगर कोरोना के नए वेरिएंट के खतरे के बीच स्कूलों को कड़ाई से कोरोना प्रोटोकॉल के पालन के आदेश दिए गए हैं। इसके अलावा राज्य के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने चौंकाने वाली जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि पिछले 19 दिनों में दक्षिण अफ्रीका से करीब 1000 यात्री लौटे हैं। इनमें से जो लोग मुंबई में हैं उन्हें महानगर पालिका की तरफ से फोन किए जा रहे हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
आर्यन खान ड्रग केस में एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ एक के बाद एक खुलासे करने वाले एनसीपी नेता नवाब मलिक की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही है। अब मुंबई की सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की ओर से नवाब मलिक के खिलाफ 1000 करोड़ रुपए की मानहानि का मामला दायर किया गया है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने एनसीपी नेता व सात अन्य लोगों को संबंधित मामले में जवाब दाखिल करने के लिए छह सप्ताह का समय दिया है। बैंक की ओर से अधिवक्ता अखिलेश चौबे ने बताया कि 1 से 4 जुलाई के बीच नवाब मलिक की ओर से बैंक के खिलाफ कई होर्डिंग्स मुंबई की सड़कों पर लगाए गए थे। इन होर्डिंग्स से बैंक की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा है। उन्होंने बताया कि बैंक की ओर से इस मामले में नवाब मलिक को नोटिस भी भेजा गया था, लेकिन उन्होंने होर्डिंग्स उतारने से इनकार कर दिया और नोटिस वापस लेने को कहा। इसलिए संबंधित मामले में सार्वजनिक रूप से माफी मांगने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। होर्डिंग मामले में राकांपा नेता की ओर से कोर्ट में कहा गया कि न तो मैं और न ही मेरी पार्टी इस मामले में किसी भी तरह से जुड़ी है और होर्डिंग्स उनकी ओर से नहीं लगाए गए थे। उनकी ओर से कहा गया है कि उन्हें एक झूठे मामले में फंसाया जा रहा है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की तबीयत ठीक नहीं होने की वजह से इस बार शीतकालीन अधिवेशन मुंबई में होगा। विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने मार्च महीने का अधिवेशन Nagpur में कराने की मांग की है। सरकार पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि आघाड़ी के नेता अधिवेशन से दूर भाग रहे हैं क्योंकि उन्हें सामना करना ही नहीं है। चार पाँच दिन का अधिवेशन न्यायपूर्ण नहीं, पहला दिन शोक प्रस्ताव में चला जाएगा।
ऐसे में इस बार का अधिवेशन केवल चार दिनों का होगा। हमारी मांग थी कि अधिवेशन की अवधि बढ़ाई जाए, लेकिन सरकार ने अधिवेशन की अवधि बढ़ाने से इनकार कर दिया है। तारांकित प्रश्नों पर पिछले दो वर्षों में एक भी जवाब नहीं दिया गया है। लक्ष्यवेधी सवाल के भी जवाब नहीं मिल रहे हैं। इस तरह से सरकार ने सारे हमलों को दबाने का काम किया है। मेरी मांग के बाद अधिवेशन के पहले तारांकित प्रश्नों का जवाब देने का आश्वासन सरकार की तरफ से दिया गया है, लेकिन राज्य सरकार का रुख बता रहा है कि वह अधिवेशन टालना चाहती है। विरोधियों के सवालों का जवाब देने को सत्ताधारी तैयार नहीं है। पिछले दो वर्षों में विदर्भ पर एक भी अधिवेशन नहीं हुआ, इसलिए विदर्भ के नागरिकों की आस बंधी हुई है। सरकार के कदम से विदर्भ के नागरिकों को लगता है कि उनके साथ ठगी की गई है, इसलिए मार्च महीने का अधिवेशन Nagpur में हो, इस संदर्भ में विचार किया जाए। मुंबई के पूर्व पुलिस प्रमुख परमबीर सिंह से नवी मुंबई स्थित सीआईडी के कार्यालय में पूछताछ जारी है। रंगदारी के एक मामले में कल सोमवार को उन्होंने करीब छह घंटे तक अपना बयान दर्ज कराया। साथ ही तीनों कांस्टेबलों और एक अधिकारी के बयान दर्ज किए गए, जिन्होंने एपीआई सचिन वाझे को न्यायमूर्ति चांदीवाल आयोग के समक्ष सुनवाई के लिए एस्कॉर्ट किया गया था। लंबे समय के बाद परमवीर सिंह और सचिन वाझे ने एक साथ आमने सामने बात की। मुंबई पुलिस ने नवी मुंबई में अपने समक्षकों से यह भी जांच करने के लिए कहा कि कैसे दोनों एक दूसरे से बात करने में कामयाब रहे और वह भी इतने लंबे समय तक। सूत्रों ने कहा कि सिंह और वाझे एक दूसरे के साथ 30 मिनट से अधिक समय बात कर रहे थे। राज्य के पूर्व गृह मंत्री और राकांपा नेता अनिल देशमुख के वकील द्वारा न्यायमूर्ति चांदीवाल आयोग के समक्ष इस पर आपत्ति जताई गई थी। आयोग के परिसर में एक अन्य कमरे में सिंह और वाझे एक साथ बैठने पर देशमुख के वकील द्वारा आयोग पर आपत्ति किए जाने के बाद न्यायमूर्ति चांदीवाल ने शुरू में कहा कि इसे कैसे रोका जा सकता है। हालांकि बाद में उन्होंने वाझे से कहा कि ऐसी स्थिति में बचने के लिए इस कमरे में बैठना बेहतर है, जहां आयोग की कार्रवाई हो रही थी। बता दें कि एक सदस्यीय आयोग का गठन राज्य सरकार ने सिंह द्वारा मुंबई पुलिस आयुक्त पद से हटाए जाने के बाद देशमुख के खिलाफ लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच के लिए किया था। कल से राज्य के प्राथमिक स्कूलों में ऑफलाइन क्लास शुरू होंगे। स्कूली शिक्षा विभाग ने इसकी अनुमति दे दी है, मगर कोरोना के नए वेरिएंट के खतरे के बीच स्कूलों को कड़ाई से कोरोना प्रोटोकॉल के पालन का आदेश दिया गया है। सरकार ने शिक्षक और शिक्षक कर्मियों के लिए टीके की दोनों खुराक लेना अनिवार्य कर दिया है। स्कूलों में प्रवेश करने से स्कूल कर्मियों को आरटीपीसीआर रिपोर्ट जमा करवानी होगी। स्कूलों में विद्यार्थियों की 100% उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी। बच्चों को स्कूल बुलाने से पहले अभिभावकों की सहमति लेना अनिवार्य होगा। एसी का इस्तेमाल नहीं करने को कहा गया है। बेहद जरूरी होने पर एसी का उपयोग होने पर क्लास की खिड़की और दरवाजा पूरी तरह से खुले रखने की सलाह दी गई है। सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन करवाने के लिए स्कूलों को एक कक्षा में अधिक बच्चों के होने पर दो या उससे अधिक सत्र में क्लास आयोजित करने को कहा गया है। रोजाना क्लासरूम में अभी बदलाव का सुझाव दिया गया है। दूसरी तरफ अभिभावकों को बच्चों के स्कूल खुलने की खुशी तो है, वहीं दूसरी तरफ कोरोना के नए वेरिएंट के प्रसार का भी डर है। डेढ़ वर्ष से घर में रहने की वजह से बच्चों की फिजिकल एक्टिविटी पूरी तरह से बंद हो गई है। घर में रहने की वजह से बच्चे मोबाइल के आदी हो गए हैं। इसका असर उनके स्वास्थ्य पर पड़ रहा है। ऑफलाइन क्लास शुरू होने से दोबारा बच्चों की गतिविधियां आरंभ हो जाएगी। कोरोना के नए अफ्रीकन वेरिएंट पर मंत्रिमंडल की बैठक में चिंता जाहिर की गई। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने विदेश से आने वाले यात्रियों पर विशेष निगरानी की बात कही। बैठक में राज्य के पर्यटन और मुंबई उपनगर के पालक मंत्री आदित्य ठाकरे ने चौंकाने वाली जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि पिछले 19 दिनों में दक्षिण अफ्रीका से करीब 1000 यात्री लौटे हैं। इनमें से जो लोग मुंबई में हैं, उन्हें महानगर पालिका की तरफ से फोन किए जा रहे हैं। इसके साथ ही विदेश से पिछले 10 दिनों में आए लोगों से संपर्क कर उनसे पूछताछ की जा रही है। उन्होंने यह भी कहा कि संस्थागत क्वारंटाइन की व्यवस्था की जा रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि अगर देश भर में अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू एयरलाइंस नियमित रूप से एक दूसरे के साथ जानकारी साझा करती है तो बीमार यात्रियों के साथ-साथ उनके संपर्क यात्रियों को भी ढूंढना आसान हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका से डोंबिवली आया एक यात्री कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। मरीज के सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए मुंबई भेजे जाएंगे और रिपोर्ट मिलने के बाद ही यह स्पष्ट होगा कि वह ओमिक्रॉन से संक्रमित है या नहीं। फिलहाल इस मरीज को मनपा के आइसोलेशन रूम में रखा गया है। मनपा की स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रतिभा पान पाटिल ने बताया कि मरीज के भाई की रिपोर्ट निगेटिव आई है, उसके परिवार की जांच की जाने वाली है।
कोरोना के नए वेरिएंट की दहशत के बीच राजनीतिक जुगलबंदी तेज होती जा रही है। संसद के शीत सत्र की गर्माहट पहले ही दिन देखने को मिल चुकी है। अब मैदानी रणनीति भी तेज होती जा रही है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज से तीन दिवसीय मुंबई दौरे पर है। उन्होंने तय किया है कि आघाड़ी सरकार में शामिल शिवसेना और राकांपा से बात तो करेंगी, लेकिन कांग्रेस से दूरी बनी रहेगी। उधर कांग्रेस समेत तेरह अन्य दल संसद के शीतकालीन सत्र का बहिष्कार करने का मन बना लिया है, मगर इसके लिए आयोजित बैठक में ममता की तृणमूल कांग्रेस शामिल नहीं होगी। साफ है कि ममता के तेवर कुछ और ही है। इसी बीच कर्नाटक में एक बार फिर कोरोना विस्फोट की खबर है। हासन के एक स्कूल में तेरह छात्रों में कोविड 19 की पुष्टि हुई है। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि सरकार फ्लेक्स फ्यूल इंजन को अगले कुछ महीनों में अनिवार्य करने जा रही है। यह नियम हर तरह के वाहनों के लिए बनाया जाएगा। इसके अलावा अभिनेत्री कंगना रनौत ने पुलिस में शिकायत की है कि उन्हें जान से मारने की धमकियां मिल रही है। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज से तीन दिवसीय मुंबई दौरे पर है। इस दौरान वह महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार से भी मुलाकात करेंगी। इसके अलावा वह एक दिसंबर यानी बुधवार को मुंबई के कुछ बड़े उद्योगपतियों से भी मुलाकात कर सकती है। इस मुलाकात का उद्देश्य पश्चिम बंगाल में निवेश को बढ़ाना है।
महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी के गठबंधन वाली सरकार है। इसमें शिवसेना, कांग्रेस और राकांपा सहयोगी दल है। तीन दिन के मुंबई दौरे पर पहुंच रही ममता बनर्जी इस गठबंधन की सरकार वाली दो सदस्य पार्टी के प्रमुखों से तो मुलाकात करेंगी, लेकिन वह कांग्रेस नेताओं से नहीं मिलेंगी। टीएमसी के करीबियों ने बताया कि मुंबई दौरे के दौरान पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री राकांपा प्रमुख शरद पवार और सीएम उद्धव ठाकरे से ही मुलाकात करेंगी। इससे पहले भी टीएमसी ने कांग्रेस द्वारा बुलाई गई विपक्षी दलों की बैठक में भी पूरी तरह दूरी बना ली है। संसद का शीतकालीन सत्र शुरू होने से पहले भी टीएमसी सर्वदलीय बैठक में शामिल नहीं हुई थी और अब मंगलवार को भी बुलाई गई बैठक में टीएमसी ने शामिल होने से इनकार कर दिया है। पार्टी अपनी रणनीति अलग से तैयार करेगी। कांग्रेस समेत तेरह अन्य दल संसद के शीतकालीन सत्र का बहिष्कार करने पर फैसला कर सकते हैं। विपक्षी दल दोनों सदनों में बिना बहस के तीनों कृषि कानूनों को निरस्त करने और राज्यसभा में 12 सांसदों को सोमवार को निलंबित करने के मुद्दे पर यह फैसला कर सकते हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार विपक्षी दल संसद में प्रदर्शन करने और कार्रवाई को बाधित करने का भी मन बना रहे हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार दोनों विपक्षी रणनीतिकारों ने बताया कि सत्र का बहिष्कार करना एक विकल्प है, लेकिन पार्टियों को इस पर सहमत होना होगा। यह योजना इस बात पर भी निर्भर करेगी कि कृषि विधेयक पर बहस करने में असफल रहने के बाद विपक्षी दलों को संसद में फसल समर्थन की गारंटी के लिए कानून की मांग करने का मौका मिलता है या नहीं। कांग्रेस के एक रणनीतिकार ने बताया कि अगर हमें एमएसपी कानून और संबंधित मुद्दों को उठाने का कोई अवसर नहीं मिलता है तो हमारे पास बहिष्कार करने के अलावा कोई और विकल्प नहीं होगा। राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे अगले कदम पर चर्चा के लिए अन्य विपक्षी दलों से मुलाकात करने वाले हैं। आम आदमी पार्टी और तेलंगाना राष्ट्र समिति सहित चौदह राजनीतिक दलों के एक संयुक्त बयान में कहा गया है कि राज्यसभा के विपक्षी दलों के फ्लोर लीडर्स की बैठक में ही भविष्य की कार्रवाई पर अंतिम विचार होगा। कर्नाटक में एक बार फिर कोरोना विस्फोट की खबर है। हासन के एक स्कूल में तेरह छात्रों में कोविड 19 की पुष्टि हुई है। जानकारी के मुताबिक हासन के चन्नाराय पटना स्थित मोरारजी देसाई आवासीय विद्यालय के तेरह छात्रों को कोविड 19 से संक्रमित पाए गए हैं। सभी छात्र असिम्प्टोमेटिक है। जिला निगरानी अधिकारी डॉक्टर शिवशंकर ने जानकारी दी है कि इन छात्रों के संपर्क में लोगों को खुद को क्वारंटीन होने के लिए कहा गया है। याद रहे, इससे पहले राज्य के धारवाड़ स्थित SDM college of medical science में मिले कोविड मरीजों की संख्या बढ़कर दो सौ इक्यासी हो गई थी। हालांकि हाल ही के दिनों में केवल कर्नाटक ही नहीं, देश के कई राज्यों में कोविड मरीजों की संख्या में इजाफा देखा जा रहा है। मुख्यमंत्री बोम्मई ने साफ कर दिया है कि सरकार के सामने लॉकडाउन का कोई प्रस्ताव नहीं है। वहीं वैक्सीन के बूस्टर डोज को लेकर उन्होंने कहा कि यह निर्देश केंद्र कि यह निर्देश केंद्र की तरफ से दिए जाने चाहिए। केंद्र के दिशा निर्देशों के अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी। एहतियातन जिलों को भीड़ से बचने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही प्रदेश सरकार समय-समय पर केंद्र और एक्सपर्ट के साथ संपर्क में है। हर अपडेट पर पैनी नजर रखी जा रही है, इसलिए घबराने जैसी कोई बात नहीं है, पर सतर्कता बेहद जरूरी है।
सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कुछ समय पहले बताया था कि सरकार ने पेट्रोल डीजल की निर्भरता को कम करने के लिए नए तरीका ईजाद किया है। सरकार फ्लेक्स फ्यूल इंजन को अगले कुछ महीनों में अनिवार्य करने जा रही है। ये नियम हर तरह के वाहनों के लिए बनाया जाएगा। सभी ऑटो कंपनियों को आदेश दिए जाएंगे कि वाहनों में फ्लेक्स फ्यूल इंजन का इस्तेमाल करें। इसी क्रम में सोमवार को एक बैठक को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मैं अगले दो तीन दिनों में एक फाइल पर हस्ताक्षर करने जा रहा हूं, जिसमें कार निर्माताओं को 100 फीसदी बायोइथेनॉल से चलने वाले इंजन बनाने के लिए कहा जाएगा। सरकार इथेनॉल की बढ़ी हुई आपूर्ति के साथ फ्लेक्स फ्यूल इंजन वाले वाहनों को जल्द से जल्द पेश करने की योजना बना रही है। सौ फीसदी बायोइथेनॉल पर चलने वाले फ्लेक्स फ्यूल वाहनों के रोल आउट के साथ ही इथेनॉल की मांग तुरंत चार से पाँच गुना तक बढ़ जाएगी। बता दें कि भारत में अभी सिर्फ पुणे ही इकलौता शहर है जहां तीन इथेनॉल स्टेशन है। इसी साल पाँच जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन ई सौ एथेनॉल डिस्पेंसिंग स्टेशन की शुरुआत की थी। विशेषज्ञों के मुताबिक पायलट प्रोजेक्ट के तहत पुणे में कुछ इथेनॉल फ्लूइड बेस्ड गाड़ियां चलाई जा रही है। अभिनेत्री कंगना रनौत ने हिमाचल प्रदेश में पुलिस में एक एफआईआर दर्ज कराई है। शिकायत में कंगना का कहना है कि पंजाब के बठिंडा के एक व्यक्ति ने उन्हें खुलेआम जान से मारने की धमकी दी है। कंगना ने एफआईआर की कॉपी के साथ पंजाब के स्वर्ण मंदिर की अपनी तस्वीर शेयर करते हुए एक लंबा नोट लिखा है। इसमें कहा गया है कि मुंबई में हुए आतंकी हमले के शहीदों को याद करते हुए मैंने लिखा था कि गद्दारों को कभी माफ नहीं करना, ना ही भूलना। इस तरह की घटना में देश के अंदरूनी देशद्रोही गद्दारों का हाथ होता है। देशद्रोही गद्दारों ने कभी पैसे के लालच में तो कभी पद व सत्ता के लालच में भारत मां को कलंकित करने के लिए एक भी मौका नहीं छोड़ा। देश के अंदरूनी जयचंद और गद्दार षड्यंत्र रच देश विरोधी ताकतों को मदद करते हैं, तभी इस तरह की घटनाएं होती है। अब उनका कहना है कि मेरे इसी पोस्ट पर मुझे विघटनकारी ताकतों की तरफ से निरंतर धमकियां मिल रही है, लेकिन मैं इस तरह की गीदड़ भपकी या धमकियों से नहीं डरती। देश के खिलाफ षड्यंत्र करने वालों और आतंकी ताकतों के खिलाफ बोलती हूँ और हमेशा बोलती रहूंगी। वह चाहे बेगुनाह जवानों के हत्यारे नक्सलवादी हो, टुकड़े टुकड़े गैंग हो या आठवें दशक में पंजाब में गुरुओं की पावन भूमि को देश से काटकर खालिस्तान बनाने का सपना देखने वाले विदेशों में बैठे हुए आतंकवादी हो। मैंने किसी भी जाति, मजहब या समूह के बारे में कभी कोई अपमानजनक या नफरत फैलाने वाली बात नहीं की है।
कोरोना वायरस का नया स्वरूप ओमिक्रॉन तेरह देशों में पहुंच चुका है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चेताया है कि इसके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैलने की आशंका है। वहीं पाकिस्तान की शर्तों के कारण भारत अफगानिस्तान तक गेहूं और दवाएं नहीं पहुंचा पा रहा है। इसी बीच चीन की नई चालबाजी सामने आई है। वहां के हजारों हनी ट्रैप जासूसी कर दुनिया भर में तेजी से सक्रिय हो रहे हैं। जी हां, खुलासा हुआ है कि चीन की एक महिला जासूस क्रिस्टीन फांग ने चार साल अमेरिका में स्टूडेंट बनकर कई अमेरिकी राजनेताओं को अपनी जाल में फंसाया है। उधर दुनिया भर की कई प्रतिष्ठित कंपनियों की कमान अब भारतीयों के हाथ में है। नया चेहरा पराग अग्रवाल का है। पराग अग्रवाल ट्विटर के नए सीईओ होंगे।
सैंतीस साल के पराग अब दुनिया की टॉप 500 कंपनियों के सबसे युवा सीईओ बन गए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान स्थित श्री करतारपुर साहिब गुरुद्वारे में फोटोशूट करने पर पाकिस्तानी मॉडल स्वाला लाला ने माफी मांग ली है। उन्होंने इंस्टाग्राम अकाउंट पर सॉरी की फोटो पोस्ट की है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना वायरस का नया स्वरूप ओमिक्रॉन तेरह देशों में पहुंच चुका है। इस खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार ने नए दिशा निर्देश में कहा कि ओमिक्रॉन प्रभावित देशों से यात्रियों को भारत पहुंचते ही अनिवार्य कोरोना जांच के साथ सात दिन एकांतवास में रहना होगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि सरकार ने सतर्कता के मद्देनजर यह कदम उठाया है। नए दिशा निर्देशों को एक दिसंबर से प्रभावी होंगे। निर्देशों के मुताबिक भारत से बाहर जाने वाले यात्रियों को भी यात्रा से बहत्तर घंटे पहले कोविड जांच करानी होगी। मंत्रालय ने राज्यों को सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की जांच कर कड़ी निगरानी के लिए कहा है। सभी नमूनों की भी जीनोम सीक्वेंसिंग होगी। इसी बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रधानमंत्री मोदी से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक लगाने के लिए कहा है। उधर जापान ने सोमवार को विदेशियों के लिए अपनी सीमाओं को बंद करने की घोषणा की। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी सभी सदस्य देशों को चेताया है कि ओमिक्रॉन के कुछ क्षेत्रों में गंभीर परिणाम हो सकते हैं और इसके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैलने की आशंका है। अब तक Scotland, Portugal, Australia, Belgium, Botswana, Britain, Canada, Denmark, France, Germany, Hong Kong, Israel, Italy, Netherland और दक्षिण अफ्रीका में इस वायरस के फैलने की जानकारी है। कुछ यूरोपीय देशों में भी मामले सामने आए हैं। भारत अफगानिस्तान को पाकिस्तान के रास्ते भारतीय गेहूं और दवाइयों को पहुंचाना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान ने कई शर्तें रख दी हैं। सूत्रों ने बताया है कि पाकिस्तान चाहता है कि 5000 टन गेहूं और दवाइयों की खेप बाघा सीमा बिंदु से पाकिस्तानी ट्रकों से पहुंचाई जाए, जबकि भारत ने कहा कि वह स्वयं के परिवहन से सहायता सामग्री पहुंचाएगा। भारत चाहता है कि सहायता अफगान लोगों तक बिना किसी शर्त के पहुंचे। यह पता चला है कि राहत सामग्री का परिवहन उन कई मुद्दों में से एक है जिसे दोनों पक्ष समाप्त करने का प्रयास कर रहे हैं। संकेत मिले हैं कि भारत अफगानिस्तान में सामग्री वितरण के लिए बाघा सीमा पर संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी से बात कर सकता है और पाकिस्तान पर दबाव डाल सकता है। विदेश मंत्रालय में प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि हमें अफगानिस्तान के लोगों को पचास हजार मीट्रिक टन गेहूं की मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए सात अक्टूबर को किए गए हमारे प्रस्ताव पर पाकिस्तान सरकार से प्रतिक्रिया मिली। इसमें जीवन रक्षक दवाएं भी हैं जिन्हें हम भेजना चाहते थे। याद रहे, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने पिछले सोमवार को कहा था कि उनकी सरकार भारत से अफगानिस्तान में पचास हजार टन गेहूं के परिवहन की अनुमति देगी।
चीन के हजारों हनी ट्रैप जासूस दुनिया भर में तेजी से सक्रिय हो रहे हैं। ये जासूस गुप्त सूचनाओं को चीन तक पहुंचाने का काम करते हैं। ताज़ा मामला अमेरिका का है। चीन की एक महिला जासूस क्रिस्टीन फांग ने चार साल अमेरिका में स्टूडेंट बनकर कई अमेरिकी राजनेताओं को अपनी जाल में फंसाया। इसमें डेमोक्रेटिक सांसद और यूएस सीनेट के इंटेलिजेंस कमेटी के मेंबर एरिक स्वेलवेल भी शामिल है। आरोप यह भी है कि स्वेलवेल और क्रिस्टीन के बीच शारीरिक संबंध थे। हालांकि अमेरिकी सांसद ने सार्वजनिक रूप से आपसी रिश्तों को कभी स्वीकार नहीं किया है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 2014 में चीनी जासूस क्रिस्टीन फांग ने एरिक स्वेलवेल के चुनाव लड़ने के लिए फंडिंग की थी। दरअसल एरिक उसके फंड रेजिंग कैंपेन, व्यापक स्तर की पहुंच, सुंदरता को देखकर फिदा हो गए थे, जिसके बाद इन दोनों के बीच काफी नजदीकी बन गई थी। लेकिन जब अमेरिकी खुफिया एजेंसी एफबीआई ने एरिक को उसके चीनी जासूस होने की जानकारी दी, तब उन्होंने क्रिस्टीन से दूरी बना ली थी। वैसे 2015 में एफबीआई को क्रिस्टीन फांग के बारे में जानकारी मिल गई थी, जिसके बाद से एफबीआई ने उसे रंगे हाथ पकड़ने के लिए जाल भी बिछाया। लेकिन अपने काम में माहिर क्रिस्टीन ने अमेरिकी खुफिया एजेंसियों की चाल को पहले ही भांप लिया और देश छोड़कर फरार हो गई। बताया जाता है कि उसे अमेरिका से फरार करवाने में कई अमेरिकी राजनेताओं का हाथ था। गूगल के CEO Sundar Pichai, IBM CEO Arvind Krishna, Mastercard CEO Ajay Pal Banga की तरह अब ट्विटर जैसी कंपनी की कमान भारतीय मूल के युवाओं के हाथों में होगी। ट्विटर के को फाउंडर जैक डॉर्सी ने कंपनी के सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया है। अब उनकी जगह पर पराग अग्रवाल ट्विटर के लिए सीईओ होंगे। इसके साथ ही सैंतीस साल के पराग अब दुनिया के शीर्ष 500 कंपनियों के सबसे युवा सीईओ बन गए हैं। पराग अब तक कंपनी में चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर थे। उन्होंने 10 साल पहले कंपनी ज्वाइन की थी। आईआईटी बॉम्बे से पढ़ाई करने वाले पराग अग्रवाल स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट भी है। ट्विटर से पहले पराग माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च और याहू के साथ काम कर चुके हैं। इनके अलावा Sundar Pichai search engine Google के अलावा इसकी एक और कंपनी अल्फाबेट के साथ बतौर सीईओ जुड़े हुए हैं। वहीं Indian Institute of Technology Kanpur के पूर्व छात्र अरविंद कृष्णा पिछले 20 सालों से आईबीएम के साथ है, तो अजय पाल सिंह बंगा 1990 से मास्टर कार्ड से जुड़े हैं। इस प्रकार लंदन में जन्मी और नई दिल्ली में बड़े होने वाली जयश्री उलाल अमेरिकी अरबपतियों में शामिल है। वह साल 2008 से अरिस्ता नेटवर्क से जुड़ी है और सीईओ के तौर पर जिम्मा संभाल रही है। पेप्सिको की पूर्व सीईओ इंदिरा नूई और एडोब के सीईओ शांतनु नारायण भी भारतीय मूल के हैं, जिन्होंने बहुराष्ट्रीय कंपनियों की अगुवाई की है। पाकिस्तान स्थित श्री करतारपुर साहिब गुरुद्वारे में फोटोशूट करने पर पाकिस्तानी मॉडल स्वाला लाला ने माफी मांगी है। उन्होंने इंस्टाग्राम अकाउंट पर स्वारी की फोटो पोस्ट की है। आपत्तिजनक फोटो डिलीट कर मॉडल लाला ने कहा कि वह तो करतारपुर साहिब की हिस्ट्री और सिख धर्म के बारे में जानने गई थी। अगर उनके फोटो से कोई आहत हुआ हो तो वह माफी मांगती है।
लाहौर की रहने वाली मॉडल स्वाला लाला ने कहा कि यह किसी फोटोशूट का हिस्सा नहीं था। मैं किसी की भावनाओं को आहत नहीं करना चाहती थी। मैंने देखा कि लोग वहां फोटो खिंचवा रहे हैं, जिनमें कई सिख भी थे, इसलिए मैंने भी खिंचवा ली। यह तस्वीरें भी उस जगह की नहीं है जहां लोग माथा टेकते हैं। उन्होंने पूरे सिख समुदाय से माफी मांगकर कहा कि भविष्य में वह इसका ध्यान रखेंगी। इस मामले में स्टोर मन्नत क्लोथिंग और मॉडल स्वाला लाला का कहना है कि यह किसी फोटोशूट का हिस्सा नहीं था। हालांकि मन्नत क्लोथिंग ने बाद में मॉडल की इन तस्वीरों पर 50% तक का डिस्काउंट लेबल लगाकर इन्हें अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट किया था। वहीं दूसरों को देख फोटो खिंचवाने का मॉडल का दावा भी झूठा माना जा रहा है, क्योंकि ऐसा होता तो फिर वह सिर ढककर सभ्य तरीके से फोटो खिंचवाती, न कि मॉडलिंग करती।
तो आज की खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews.